हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और आज हम लोग जिस प्रश्न पे चर्चा करने वाले हैं ये है कि Taravad है एक प्रकार का। ये प्रश्न मैंने कल पोस्ट किया था और इस प्रश्न के बारे में लगभग आप सभी लोगों की एक राय थी और आप सभी का करेक्ट आंसर था कि ये एक विस्तारित परिवार का स्वरूप होता है। ये तो आप लोगों को पता है कि Taravad जो है वो एक विस्तारित परिवार का स्वरूप होता है, इसे Tharavad भी कहते हैं। इससे संबंधित कुछ और भी फैक्ट्स हैं, उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। विस्तारित परिवार का ये जो स्वरूप हमें Taravad दिखता है, ये जस्ट लाइक हमें संयुक्त परिवार जैसा ही दिखता है, क्योंकि संयुक्त परिवार की जो विशेषता होती है वो ये होती है कि इसमें कई पीढ़ियों के जो सदस्य होते हैं वो एक ही घर में निवास करते हैं, उनका निवास स्थल एक ही होता है। इनमें जो अर्थव्यवस्था की हमें सिस्टम देखने को मिलती है वह साझेदारी पर आधारित होती है, अर्थात परिवार का प्रत्येक सदस्य जो भी अगर कुछ अर्थव्यवस्था से संबंधित अगर जो भी फायदे होते हैं या जो भी वो अर्जित करता है, ये कह सकते हैं, तो वो परिवार के सभी सदस्य उस पे भरण पोषण पे निर्भर होते हैं। तो इस प्रकार की हमें व्यवस्था संयुक्त परिवार में देखने को मिलती है और यही हमें विस्तारित परिवार जो कि Taravad सिस्टम है इसमें देखने को मिलता है। तो Taravad सिस्टम में भी हमें कई सारी पीढ़ियों के सदस्य जो होते हैं, जिनमें जो विवाहित हैं या फिर अविवाहित उनके बच्चे होते हैं, वो सभी के सभी एक ही परिवार में या एक ही निवास स्थल पे वो निवास करते हैं, या फिर ये कह सकते हैं कि एक ही घर में निवास करते हैं। अब इससे संबंधित कुछ और भी फैक्ट्स हैं, उसको हम लोग समझेंगे। जैसे कि पहला फैक्ट्स ये निकल के आता है कि ये एक मलयालम शब्द है। ये एक मलयालम शब्द है। हो सकता है कि ये फैक्ट्स आप लोगों को पता हो भी या नहीं भी हो, तो हम लोग एक रिवीजन कर लेते हैं जो कि एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो सबसे पहला ये कि ये मलयालम शब्द है और ये आप सभी को पता है कि मलयालम जो होता है ये केरल में बोला जाता है। तो ये जो Taravad है परिवार सिस्टम हमें जो ये दिखने को मिलता है, ये दूसरा फैक्ट निकल के आता है कि ये केरल में देखने को मिलता है। यहाँ पे एक और जो फैक्ट्स ये है कि यहाँ पे दो जातियाँ हैं, जैसे कि ये मान लेते हैं कि नंबूदरी, एक नंबूदरी जाति होती है और दूसरी जो है ये नायर जाति होती है। ये दोनों जातियाँ जो होते हैं, इन दोनों में ये Tharavad सिस्टम हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे नंबूदरी Tharavad भी होते हैं और नायर Tharavad भी होते हैं। अब इससे संबंधित कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे कि नंबूदरी जो होते हैं ये पितृसत्तात्मक होते हैं। तो नंबूदरी जो होते हैं ये पितृसत्तात्मक होते हैं। नायर जो होते हैं ये मातृसत्तात्मक होते हैं। तो यहाँ पे ये भी फैक्ट्स आप लोगों को मिल गया कि नंबूदरी जो होते हैं वो पितृसत्तात्मक होते हैं और नायर जो होते हैं वो मातृसत्तात्मक होते हैं। नंबूदरी जो होते हैं इनमें इस जो ये हमें Taravad परिवार का जो सिस्टम देखने को मिलता है इसी को इल्लम भी कहते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये कई सारे परीक्षाओं में पूछा भी गया है कि इल्लम क्या होता है। तो ये भी एक विस्तारित परिवार का सिस्टम है। जैसे कि हमें Taravad जो है, जो Taravad नंबूदरी में पाया जाता है, इसी को ये लोग इल्लम भी कहते हैं। यहाँ पे नायर से संबंधित एक फैक्ट है और वो ये है कि जो यहाँ पे ये आप लोगों को पता चल गया है कि मातृसत्तात्मक या मातृवंशीय होता है। तो यहाँ पे अर्थ, इसका अर्थ ये है कि जो सत्ता होती है वो माता के तरफ से होती है। यहाँ पे जो हेड ऑफ द फैमिली होता है, जो हेड ऑफ द फैमिली होता है, इसको ये लोग कारणवार कहते हैं। तो इसको हम हिंदी में भी लिख देते हैं, कारणवार कहते हैं। ये टर्म्स भी आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि कभी एग्जाम में ऐसा पूछ दिया गया कि आखिर में कारणवार क्या है, तो ये नायर में हेड ऑफ द फैमिली को कहा जाता है। यहाँ पे इससे संबंधित एक और फैक्ट्स है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। एक नाम यहाँ पे विचारक का निकल के आता है के एम पाणिकर जी का। इन्होंने केरल के नायर का अध्ययन किया था। तो इन्होंने केरल की जो नायर जाति है इसका अध्ययन किया था। यहाँ पे एक और विचारक का नाम आता है, वो है कैथलीन गैफ। के हम गैफ लिख देते हैं। कैथलीन गैफ ने भी केरला के नायरों का अध्ययन किया था। के एम पाणिकर की एक महत्वपूर्ण पुस्तक है जो कि नायरों से ही संबंधित है। तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी some aspects of the Nair life. तो ये आप लोगों को एक महत्वपूर्ण फैक्ट्स मिल गया। उम्मीद है दोस्तों कि Taravad से संबंधित जितने फैक्ट्स थे ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इसी तरीके के अगले फिर कोई जो प्रश्न है मुझे लगेगा कि आप लोगों से डिस्कशन करना चाहिए तो मैं उसके साथ उपस्थित होंगी।